चूल्हे पर बोतल का इस्तेमाल करते ही गैस सिलेंडर ख़त्म होने का सारा झंझट ख़त्म। साथ ही साथ कुछ ऐसे यूज़फुल tips एंड ट्रिक्स हैं जिनको यूज़ करके हम अपनी डेली लाइफ को काफ़ी हद तक आसान कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा।
तो वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इन tips को यूज़ कर पाएँ। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
आज का मेरा पहला टिप है बच्चों के स्कूल बैग को लेकर। जब भी बच्चे स्कूल जाते हैं तो इस तरह का बैग हम उनको देते हैं कॉपी और किताबें रखने के लिए। लेकिन क्या होता है फ्रेंड्स, जब भी बारिश के दिन आते हैं तो आपने देखा होगा कि बच्चों के बैग जो हैं बारिश की वजह से कभी ना कभी भीग जाते हैं, क्योंकि बारिश अचानक से होने लगती है तो ये बैग भीग जाता है। अब उन्हें अगले दिन भी ये बैग लेके जाना होता है और बारिश की वजह से जब ये बैग गीला हो जाता है तो इसको सुखाने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। तो आज मैं बहुत बढ़िया सा ट्रिक आपको बताने वाली हूँ इसको सुखाने के लिए। तो आपको क्या करना है, हम सभी के घर में न्यूज़पेपर तो होते ही हैं और इस तरह से देखिए थोड़े से न्यूज़पेपर हमें ले लेने हैं और जितनी भी इसकी लेयर है बैग की, इनमें हमें न्यूज़पेपर को रख देना है। तो इस तरह से देखिए जैसे मैं रख के दिखा रही हूँ, सेम तरह से आपको रख देना है। जितने भी बैग्स में लेयर है ना, उनमें सब में आपको यही काम करना है। और इस तरह से जब आप न्यूज़पेपर को रखेंगे तो आप देखेंगे बैग जो है बहुत जल्दी से ड्राई हो जाएगा, क्योंकि न्यूज़पेपर जो है ना वो मॉइस्चर को बहुत जल्दी से खींचता है। तो इस तरह से आप बिना धूप के अच्छे से बैग को सुखा सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से। तो देखिए मैंने इसकी सारी ही लेयर्स में जो है न्यूज़पेपर को रख दिया है। अब जितना भी मॉइस्चर होगा न्यूज़पेपर एब्जॉर्ब कर लेगा और बैग अच्छे तरीके से ड्राई हो जाएगा। अगर ज़्यादा गीला बैग है तो न्यूज़पेपर डालकर आप इसको पंखे के नीचे रख दीजिए, बहुत जल्दी से ये ड्राई हो जाएगा। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल का आइडिया। अगर पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगला टिप हमारा न्यूज़पेपर को ही लेकर है। तो फ्रेंड्स क्या होता है कि जब भी हमें अपने किचन में कुछ भी काम करना होता है, जैसे कि सब्जी वगैरह छीलना है, तो इस तरह से न्यूज़पेपर का इस्तेमाल हम करते ही हैं। तो क्या करते हैं, इसको इस तरह से देखिए छोटा छोटा टुकड़े में काट कर यूज़ करते हैं जितना भी हमें ज़रूरत होता है। तो इस तरह से देखिए जैसे मैं कट करके दिखा रही हूँ, आपको क्या करना है, न्यूज़पेपर को इस तरह से काट लेना है। अब इन लेयर्स को अगर हम ऐसे ही रखते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, हमें टाइम पर न्यूज़पेपर नहीं मिल पाता है। तो इसके लिए छोटा सा टिप है जिससे आप इस न्यूज़पेपर को बहुत अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं और जब भी आपको चाहिए तो आपको ये फटाफट से एक ही जगह पर मिल जाएगा। और वैसे अगर हम इसको रखते हैं तो इसको यूज़ किया और इधर उधर रख दिया तो हमें टाइम पर नहीं मिलता है। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर इसको सेफ्टी पिन लगा दिया है। अब इसको आप अपने किचन में कहीं पर भी हैंग कर दीजिए। इस तरह से आपको एक ही जगह पर न्यूज़पेपर मिलेगा और जब आपको ज़रूरत है तो आप इसमें इस तरह से निकाल सकते हैं। और सब्जी छीलना है या फिर सब्जियों की वेस्टेज को डालना है तो आप इस पर डाल सकते हैं। है ना फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल का आइडिया। चलिए अगला टिप भी देख लेते हैं।
अगला टिप है हमारा क्रीम के बॉक्स को लेकर। तो देखिए, जब भी हम क्रीम को यूज़ करते हैं तो कुछ क्रीम ऐसे होते हैं जिनका कि ढक्कन अलग हो जाता है। अब जब हमें क्रीम निकालना होता है तो ढक्कन को इस तरह से खोल के निकालते हैं। अभी तो इसमें क्रीम नहीं है, लेकिन जब भी हम क्रीम को यूज़ करते हैं तो इस तरह से ढक्कन को अलग रख देते हैं। अब क्या होता है, इसको हम बंद करना भूल जाते हैं तो क्रीम खुली रह जाती है और काफ़ी ज़्यादा धूल मिट्टी इसमें आ जाती है। तो इसके लिए छोटा सा टिप है, आपको बहुत पसंद आएगा और यूज़फुल भी रहेगा। तो आपको क्या करना है, देखिए टेप की मदद से इस तरह से इसको सेट कर देना है। तो अब क्या होगा, जब भी हम क्रीम निकालने के लिए ढक्कन खोलेंगे तो इसका ढक्कन इधर उधर कहीं भी नहीं जाएगा, इसी के साथ फिक्स रहेगा। और आप क्रीम निकाल लीजिए, उसके बाद इसको वापस से इस तरह से लगा के रख सकते हैं। छोटा सा टिप है लेकिन बहुत ही काम का है। अगर आपको ये टिप पसंद आया है तो एक लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। अगला टिप हमारा है गैस स्टोव को लेकर। तो देखिए, जब भी हम इस पे खाना बनाते हैं, कभी-कभी दूध या फिर चाय वगैरह उबल जाती है या फिर गैस स्टोव काफ़ी ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो हम क्या करते हैं, इसको अच्छे से क्लीन करने के लिए इसको वॉश करते हैं पानी की मदद से। तो इस तरह से देखिए, जब हम इसको पानी से धोते हैं तो होता क्या है कि इसमें जो है पानी इस तरह से देखिए गैस बर्नर में चला जाता है और जिसकी वजह से क्या होता है कि जब भी हम वापस से गैस को जलाते हैं तो आपने देखा होगा कि गैस अच्छे से नहीं जलती है और जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा वेस्टेज भी जो हो जाती है, क्योंकि हम इसको जलाते रहते हैं और ये जलती नहीं है। तो इसके लिए बहुत बढ़िया सा ट्रिक है, आपको लेना है इस तरह का बॉटल। कोई भी बॉटल आप ले सकते हैं, कोल्ड ड्रिंक का, पानी का। तो इसके जो तली वाला पार्ट होता है ना, इसको हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने पहले से कट करके रखा हुआ है। अगर आपको इसका ऊपर वाला पार्ट यूज़ करना है तो आप इस तरह से कट कर सकते हैं। और इस तरह से देखिए जो इसके बर्नल होते हैं ना, इस पर हमें इनको फिक्स कर देना है। इस तरह से अच्छे से बर्नल इससे कवर हो जाते हैं, बिल्कुल भी इसके अंदर पानी नहीं जाएगा। अब आपको कितना भी इसकी सफाई करनी है, कितना भी आप पानी डालिए, बिल्कुल भी बर्नल के जो होल है ना उसमें पानी नहीं जाएगा। और इस तरह से पानी नहीं जाएगा तो हमारे जो गैस है ना उसका वेस्टेज भी नहीं होगा। बहुत अच्छे तरीके से हम इसकी क्लीनिंग कर सकते हैं और आप देखेंगे बर्नल बढ़िया से ड्राई रहेंगे, एक भी बूंद इसके अंदर पानी नहीं जाने वाला है। अब आप देखिए मैंने यहाँ पर एक बर्नल पे पानी डाल दिया हुआ है, तो आप फ़र्क देख सकते हैं कि अगर पानी चला गया तो कितना फ़र्क आता है। तो इस तरह से देखिए जो बर्नल गीला है वो बिल्कुल भी नहीं जल रहा है और इसको जलाने के लिए हम काफ़ी टाइम वेट करते हैं, जिसकी वजह से हमारी गैस की वेस्टेज होती है। तो इस तरह से आप जो हैं इस बॉटल का यूज़ करके गैस की वेस्टेज को बचा सकते हैं। तो बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। और इसका यूज़ आप तब भी कर सकते हैं जब भी आप घर से बाहर जा रहे हैं। तो इस तरह से आप इनको कवर कर दीजिएगा, इनमें धूल मिट्टी भी नहीं जाएगी, जिसकी वजह से भी जो है ये बर्नर जाम नहीं होंगे और गैस की वेस्टेज भी नहीं होगी। तो देखिए इस तरह से हमने जो बोतल का तली वाला पार्ट था उसको हमने बर्नर पे इस्तेमाल किया है। इसी तरह से आप जो है इन कैप का इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने जो दवाई के कैप होते हैं उनका यूज़ किया है, आप बोतल के ढक्कन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि जब भी हमें किचन काउंटर टॉप की सफाई करनी होती है ना, तो गैस स्टोव को मूव करना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। इस तरह से बहुत अच्छे तरीके से हम इसको इधर से उधर खिसका सकते हैं। तो आप इन कैप का यूज़ भी कर सकते हो, चाहे दवाई वाले कैप हैं उनका भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये बॉटल वाला आइडिया भी आपको पसंद आया होगा। चलिए अगला टिप भी देख लेते हैं। अगला टिप है हमारा कोलगेट पेस्ट को लेकर। तो देखिए कोई ना कोई पेस्ट तो हम यूज़ करते हैं अपने दांतों को क्लीन करने के लिए। अब क्या होता है, जब भी हम पेस्ट यूज़ करते हैं तो उसके बाद आपने देखा होगा कि हमारा पेस्ट जो है थोड़ा बचता है, मतलब हमें लगता है कि इसमें बिल्कुल भी पेस्ट नहीं है, और हम क्या करते हैं ऐसे ही उठा के इसको फेंक देते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा वेस्टेज हो जाती है। तो ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। जब भी ट्यूब जो है खाली हो जाए तो उसके बाद आपको एक टिप को फॉलो करना है। तो इसके लिए देखिए हमें लेना है बेलन, और इस बेलन की मदद से इसको हमें इस तरह से बेलना है, ऊपर की साइड लेके जाना है। इससे क्या होगा, जितना भी पेस्ट इसके अंदर होगा ना वो सारा का सारा ऊपर की साइड आ जाएगा और आप जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हम इसको वेस्ट समझ के फेंकने वाले थे, लेकिन आप देख सकते हैं इसमें कितना सारा पेस्ट जो है निकल के आ चुका है। तो जब भी ट्यूब खाली हो जाए आप इस तरह से बेलन वाली टिप को ज़रूर से यूज़ कीजिएगा।
आज के वीडियो में आपको कौन सा टिप सबसे अच्छा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इन tips को यूज़ कर पाएँ। और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि मेरे अगले वीडियो का मैसेज आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye friends and thanks for watching.